यह देखे सर यह हमारी PCB है, E-Model L34, यह इसका view है, इसमें हमें सर इसको कैसे firmware upgrade करना है, इसका solution बताते हैं, इसके लिए इसका tool है, इसका tool है, upgrade of EPS, इसे open करेंगे, इस tool को, चिक है, उसके बाद हम इसका IP सर्च करते हैं, यह IP आगया है इसका, इससे select करते हैं, अब यह searching चल रहा है सर, यह अभी हम search करेंगे, उसके बाद सर इधर हमें double click करना है, इसे उपर जहां mouse दिख रहा है, इधर double click करेंगे, यह देखे, सारे parameter open होगा, यह देखे, double click करने से यह सारे option हो जाते हैं, तो इधर देखे हैं सर, यह option पर जाना है मैं, and browse, upgrade, तो इधर हम select करना होता है मैं file, अपने यह select करना होता है, यह हमारे पास file है, यह हम customer को provide करा देते हैं, जब from where upgrade करते हैं, इसे select करना होता है, open करना होता है, और देन इसे upgrade करना होता है, यह option है, इस पर click करना होता है, और ok करना होता है, यह देखे, सर, modify, modify, modify IP होगा, और यह देखे, सर, downloading हो रहा है, from where upgrade हो रहा है, इसे upgrade progresses, अभी upgrade हो जाएगा, सर, यह देखे, सर, 100% हो जाएगा, तो यह upgrade हो जाएगा, upgrade finished, और देखा, upgrade finished, अपके कर देए, यह upgrade हो गई सब्सक्राइब हो गई सब्सक्राइब, फरम बेर upgrade हो गया है, यह दोबारा से सर्च कर देता है, यह आती आ चाहिए, और यह फरम बेर upgrade हो गया है, पाएगा, यह आतár कर देए, यह देए